प्रकाशित वाक्य के खुलासा कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस एपिसोड में हम रेवलेशन चैप्टर नाइन को देखेंगे। Brother M D Jagan has come, let's ask him a few question. Brother Jagan, welcome to the program.
धन्यवाद।
हर बार हम दोनों जब बैठ के बात करते हैं तो मुझे एक लर्निंग एक्सपीरियंस मिलता है। यही मैं दर्शकों से भी कहूँगा, सीखने का एक इंटरेस्ट होना चाहिए और दूसरा सवाल होना चाहिए। देखिए, क्यूरियोसिटी अगर हो तो ही रेवलेशन इंटरेस्टिंग लगेगा। ये मेरा आ, सोच है। आप जब इसे पढ़ रहे हैं तो ऐसे ही पढ़ रहे हैं, ऐसा एक सवाल उठ रहा है मेरे मन में।
जी हाँ, देखिए ऐसी ही दिलचस्प बात दे रहे हैं और जैसे प्रभु कहते हैं वैसे हम करते हैं। वैसे तो हम दिलचस्पी से कहानियों की किताब भी पढ़ते हैं।
हाँ, बहुत ही आशा से पढ़ते हैं। हाँ, <laughs>
उसके अगले स्तर पर जो है इससे मैं सीख रहा हूँ, ऐसी भी बात है, यानी आत्मिक बात यहाँ पर है।
स्पिरिचुअल डेप्थ है।
अब देखिए अंत में हम क्या प्राप्त कर रहे हैं, ये बात तो बहुत ज़रूरी होती है।
करेक्ट
अब हम यहाँ पर क्या सीख रहे हैं, देखिए एक समय ऐसा था जब हम bible को साधारण रूप में पढ़ते थे, लेकिन उसके बाद मुझे इससे क्या मिलने वाला है ये देखने का भी समय था, क्योंकि हर रोज़ जब हम पढ़ते हैं तो इससे नया कुछ सीखते हैं।
जी।
अब चाहे प्रकाशित वाक्य की किताब पढ़े या कोई भी किताब पढ़ लें, bible से कोई भी किताब पढ़ लें, कुछ काम परमेश्वर हमें सिखाते हैं। उसका जो स्वाद है वो, यानी उस समय उसका जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा होता है, और उसके बाद उसके बिना अगर bible पढ़े तो ये अजीब लगता है। और इसलिए इस तरह से ये जो उत्सुकता की बात है ये हर समय पढ़ते समय मुझमें रही। अगर मैंने इसे पढ़ा तो भी फिर से पढ़ता हूँ और उसमें से कुछ नई बात सीखता हूँ।
हम्म, नहीं बात है।
यही तो bible की विशेषता है।
और इसके अलावा ये I am learning और I am fade, इसके ऊपर मुझे इसे दूसरों को भी बताना है, ये हमारा कर्तव्य है, ऐसा प्रभु ने लिखा है।
जी हाँ, ये तो हम पर एक और जिम्मेदारी है, ये सुसमाचार से पता चलता है। एक और बात, ये एक और रास्ता खोल देता है। देखिए, बहुत से लोगों के पास में बहुत सी जानकारी है, कितने लोगों के लिए ऐसे रास्ते खुले हैं पता नहीं। देखिए, अभी परमेश्वर ने हमारे लिए कई रास्ते बनाए हैं। देखिए, अभी हम यहाँ पर दूसरे सीजन में चर्चा कर रहे हैं, ये परमेश्वर की कृपा है, ये परमेश्वर का दिया बड़ा अवसर है ना।
जी हाँ, आज हम रेवलेशन चैप्टर नाइन तुरही के बारे में देखेंगे, वो भी फिफ्थ तुरही के बारे में देखेंगे। पिछले एपिसोड ये दर्शकों को बताना पड़ेगा, क्योंकि पिछले एपिसोड जो देखेंगे तभी उनको ये इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि उसमें बहुत से फाउंडेशन एस्पेक्ट, उसकी नज़रिया कैसा होना चाहिए, पैरेलल कैसे होना चाहिए, ये सब आपने एक्सप्लेन किया था। तो ये अब जो ये नाइन चैप्टर है, इसका जो फाउंडेशन है इसे हमने लास्ट एपिसोड में कर दिया। अब इसका जो पांचवा जो ट्रम्पेट है उसको हम कैसे और डीप से समझेंगे।
पिछले एपिसोड को अगर देखें तो अच्छा होगा। यहाँ पर दो मुख्य ऐसे वचन हैं, एक तो लोगों की हालत कैसी होगी और उस समय कौन सी टेक्नोलॉजी उपयोग की जाएगी। देखिए, आमतौर पर पूर्ण रूप में ये क्या है, अगर इसे देखें, मुख्य वचन क्या है, अगर आप इसे देखें, यहाँ वचन तीन में देखिए, यहाँ पर वचन सात से वचन नौ तो सबसे महत्वपूर्ण वचन है।
हम्म।
तीसरा और फिर वचन सात से नौ। देखिए यहाँ पर क्या हुआ, उस धुएं से जो है पृथ्वी के ऊपर टिड्डियों का झुंड आ गया और ये कहता है उन्हें भूमि के बिच्छुओं के जैसी शक्ति दी गई थी।
हम्म।
देखिए टिड्डियां आती है, इस तरह हम कहते हैं, यानी ग्रास हॉपर्स आ रहे हैं, इस तरह से हम कहते हैं। यानी देखिए अगर वो टिड्डी हैं, यानी सच में अगर वो टिड्डी हैं, तो वचन सात में देखिए सेवेंथ वर्स कहता है यूहन्ना को उसका विवरण देने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी।
हम्म।
अब मैंने जो टिड्डी देखी थी वो कैसी थी इसके बारे में बात करते शुरू करता है। यूहन्ना कहता है कि मैंने टिड्डियों को देखा और वो टिड्डियों के आकार लड़ाई के लिए तैयार किए हुए घोड़ों जैसे थे और उनके उनके सिरों पर उनके सिरों पर मानो सोने के मुकुट थे और उनके मुंह तो मनुष्यों के जैसे थे।
ये सोचना भी बहुत कठिन लग रहा है।
बहुत मुश्किल है। टिड्डी कह चुका है। अब सामान्य जो टिड्डी होती है कैसी होती है जानते हैं, वो समझेंगे, लेकिन टिड्डियों का रूप तो युद्ध के लिए तैयार किए गए घोड़ों के जैसे था।
या वो बात समझ में आती है।
वो तो घोड़ों के जैसे तैयार थे। अब जब मैंने इसे पढ़ा तो मेरे अनुसार पवित्र आत्मा का कीवर्ड क्या है, उनका रूप था, जैसे था, जैसे दिख रहे थे।
हम्म।
जी, ये सबसे महत्वपूर्ण लिंक वर्ड है।
ये सब एक बहुत ही मुख्य लिंक है।
उसके जैसे यह है, ये वो नहीं।
हम्म।
घोड़ों के जैसे है लेकिन घोड़े नहीं हैं। सिंह के जैसे हैं लेकिन सिंह नहीं हैं। टिड्डी जैसे हैं लेकिन टिड्डी नहीं है।
तो अपोस्टल जॉन खुद ही उस प्रकाशित वाक्य देख देख कर वो खुद लिख रहे हैं, उसे देख रहे हैं।
वो एक रूप देख रहा है। अब यही बात हम लोगों को बताते हैं बस एक मिनट में।
हम्म।
उसने वहां पर क्या देखा इसके बारे में हम अपने अंदाज से कहेंगे।
हम्म।
वो तो टिड्डियों के जैसे उड़ रहे थे। देखिए अगर दूर से देखें तो वो टिड्डियों के समान उड़ते हुए आ रहे थे, लेकिन उड़कर आते समय उनके रूप को देखें तो उनका जो मुंह है वो तो मनुष्य के जैसे थे।
हम्म।
उनके दांत तो सिंहों के समान थे। और उसके बाद उनके रूप को देखें तो वो घोड़ों के जैसे थे। ये कहता है युद्ध के लिए तैयार किए गए घोड़ों के जैसे रूप था। और उनके सिर पर स्त्री के जैसे बाल थे, लंबे बाल जो कि हवा से उड़ते हैं वैसे बाल।
हम्म।
उसकी आवाज़ भी उसमें है, यानी इतना डिटेल कि उनकी आवाज़ भी है।
जी, डिटेल,
सबसे पहले देखिए उसने उस दृश्य को कैसे देखा होगा सोचिए।
विजुअल,
अभी उससे क्या होने की संभावना है।
लगभग एक विजुअल जो वो दिखा रहे हैं वो थिएटर में बैठने बैठकर देखने का एक एक्सपीरियंस वो दर्शा रहे हैं इसमें।
जी, वही कह रहा हूं, यही तो दर्शन है। ऐसे कहने का नाम ही दर्शन है। ये हो सकता है, वो हो सकता है, ये कहना दर्शन नहीं है। अब देखिए एक भविष्यवक्ता के पास घटना हुई, ये तो बहुत ही दिलचस्प घटना है। यानी पेट में बच्चा है, उनको बड़ी उत्सुकता थी कि क्या होने वाला है उसे जाने। नौ महीने रुकिए, पता चल जाएगा। देखिए चौथे पांचवें महीने में बहुत उत्सुकता होती है।
वो भी इस सवाल को वो भविष्यवक्ता से पूछ रहे हैं।
भविष्यवक्ता से पूछते हैं बेटा होगा या बेटी, आप प्रार्थना करके बताइए।
हम्म।
वो आंखें बंद करके कुछ समय बाद कहते हैं बेटा हो सकता है या बेटी भी हो सकती है।
अब देखिए उन, देखिए सच में भविष्यवाणी नहीं, मेरे हिसाब से ये पूछना ही गलत है।
ये पूछने वालों को मैं कहूँ या जो बो हम्म
भविष्यवाणी किस लिए होनी चाहिए ये बात वो नहीं समझते हैं, उन्हें ये मालूम ही नहीं है। देखिए भविष्यवाणी तो यही है, यही भविष्यवाणी है। उसके पिन पॉइंट को, उसके स्वरूप को, उसके रंग को और उसकी आवाज बता रहा है, डिटेल है।
डिटेल।
उसे क्या कहना चाहिए था, वो किसे अच्छे से देख रहा है अगर इस बात को हम देखें तो, यानी उसका नाम क्या है और वो किस समय में होगा, ये सब विवरण है। ये तो अंतिम समय में होने वाली घटना है।
जी। उनके समय में उनको जो समझा उसे जब उन्होंने देखा तो वो लिख रहे हैं उसके इसी तरह। हाँ।
हाँ, वो इसे लिखता है। अब वहां पर क्या हो रहा है अगर ये पूछे तो, करीबी दिनों की तो बात नहीं, लेकिन लगभग 10-11 साल पहले की बात है, जब हम बैठकर इन वचनों को पढ़ते थे तो किसी तरह से परमेश्वर ने हमें खुलासे दिए हैं। अभी देखा जाए तो वर्ल्ड के best helicopters, top 10 war helicopters लाए गए हैं।
हम्म
मैं 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ। वॉर हेलीकॉप्टर्स यानी अभी जो हम देख रहे हैं ये तो वॉर हेलीकॉप्टर है, दुनिया के कई देश में युद्ध के लिए उपयोग किए जाते हैं। अब देखिए खासकर इस वॉर हेलीकॉप्टर में, यानी देखिए मुझे इसकी एक तस्वीर मिली थी, अगर आप इसे देखें, यानी अगर आप इसकी फ़ोटो देखें, जब इसे गौर से देखेंगे तो इसमें दो आंखें दिखेगी।
हम्म।
सामने से देखें तो दो आंखें हैं और मनुष्य के जैसे नाक भी हैं, लेकिन मनुष्य का चेहरा नहीं है।
हम्म।
इसकी बनावट ऐसी बनाई गई है जैसे कार के सामने दो हेडलाइट होते हैं ना, वैसे इसकी दो आंखें इस तरह से इसकी बनावट की गई है।
जी।
ठीक है, मुंह तो मनुष्य के जैसे था। इसके बाद वचन क्या कहता है देखिए, युद्ध के लिए तैयार किए गए घोड़ों के समान है। एक युद्ध में जाने के लिए घोड़ा जैसे बिल्कुल तैयार खड़ा रहता है, वैसे ये बिल्कुल तैयार होंगे। तीसरी बात, उसके दांत सिंह के समान थे। अगर आप उसके मुंह को देखें, जैसे सिंह होता है वैसे ही उसके मुंह और उसकी नाक की बनावट की जाएगी।
हम्म।
और इसके बाद एक बात है जो मुझे बहुत ही चकित कर देती है, वो है उनके सिर पर एक मुकुट के जैसे था, उसके सिर पर मुकुट जैसे था।
जी हाँ हाँ।
अगर इन वॉर हेलीकॉप्टर्स के ऊपर देखे तो डूम जैसे है, सिर के ऊपर जैसे मुकुट होता है ना, वैसे ही।
हम्म जी।
और फिर उसके बाद उसके बाल स्त्री के बालों जैसे थे।
वो जो ब्लेड्स है।
वो ब्लेड्स उड़ते समय देखिए हवा में उड़ते हैं। उड़ते समय देखे तो ये बालों के उड़ने जैसे होते हैं।
हाँ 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 हाँ।
यानी देखिए एक वॉर हेलीकॉप्टर के जैसे बनाया गया है, उसे वो देख रहा था।
यहीं पर जी जी हाँ।
मैं ये नहीं कह रहा हूं, अच्छे से समझिए, इसी के जैसे वो कुछ देख रहा था, वॉर हेलीकॉप्टर जैसे। और उसके पीछे पूंछ है, हेलीकॉप्टर के पीछे ऐसे लंबी सी पूंछ होती है। बिच्छू के समान उसे शक्ति दी गई है, यानी वो तो बम गिराते हैं।
जी।
यानी वॉर हेलीकॉप्टर्स इसी तरह के होते हैं।
जी जी हाँ।
और इसके आगे उसकी आवाज़ कैसी है ज़रा देखिए।
हम्म।
यानी उसके जो पंख थे उनकी आवाज़, पंख का मतलब देखिए पक्षी उड़ने के पहले अपने पंख फड़फड़ाते जाता है, पर हेलीकॉप्टर ऊपर जाने के लिए क्या करते हैं? उस ब्लेड का साउंड होता है, वो कैसे होता है?
उसका एक साउंड है।
वो रथों और बहुत से घोड़ों का जो लड़ाई में दौड़ते हैं, उनकी जो आवाज़ है वो तो रथों के जैसी थी। अब अगर आप ध्यान से देखें तो हेलीकॉप्टर की आवाज़ में और प्लेन की आवाज़ में बड़ा फ़र्क है।
प्लेन का साउंड बहुत डिफरेंस है।
एक हमेशा आवाज़ करता है, दूसरा वैसा नहीं। यानी उसके शाफ्ट के घूमने की आवाज़ भी अलग होती है।
जी हाँ।
यानी देखिए कितनी सिद्ध ऐसी भविष्यवाणी है। अब ऐसे ही वो ये देखता है कि ये तो उड़कर आ रहे हैं, बम फेंकने को भी वो देखता है और लोग इससे पीड़ा में होते। फिर देखिए वचन पाँच और छः में देखे तो ये बताता है उनकी पूंछ बिच्छुओं के जैसी थी और उनके डंक थे और उन्हें पाँच महीने तक मनुष्यों को दुख पहुंचाने की जो शक्ति मिली थी वो उनकी पूंछों में थी। तो बहुत से लोग इस तरह से कहते हैं कि इस तरह की टिड्डी आएगी, मनुष्य के मुंह के जैसे सिर पर मुकुट लिए हुए ऐसी ही एक टिड्डी आने वाली है। शायद उनका कहना भी सच हो, जब सच होगा तब देखेंगे। लेकिन आज वचन के हिसाब से दिखने वाली एक बनावट बनाई गई है, एक बनावट तैयार की गई है। अगर आप देखें तो हमारे हेलीकॉप्टर का उसमें सब कुछ होगा, वॉर हेलीकॉप्टर का सब कुछ होगा। कुछ दिनों पहले मैं भविष्यवक्ता योएल की किताब का अध्याय दो पढ़ रहा था। उसमें अगर आप देखें वचन आठ से वचन सोलह तक, ये सच में कुछ अलग ही है, यानी इसकी बनावट ही कुछ अलग है। वो कैसे है अगर आप देखें तो कि वो कहीं से भी घुस जाएंगे और चोर जैसे आएंगे और वो खास करके माथे पर हमला करता है, इस तरह के शब्द।
हम्म।
तो देखते हैं यहाँ योएल अध्याय दो में हम इसे पढ़ते हैं, यानी योएल भविष्यवक्ता की किताब अध्याय दो में ये है। एक बड़ी और सामर्थी जाति आएगी, प्राचीन काल में वैसे कभी न हुई, न उसके बाद भी फिर किसी पीढ़ी में होगी। उसके आगे आगे तो आग भस्म करती जाएगी, उसके पीछे पीछे लौ जलाती जाएगी। उसके आगे की भूमि तो अदन की बारी के समान होगी, परंतु उसके पीछे की भूमि उजाड़ मरुस्थल बन जाएंगी और उसमें कुछ न बचेगा। उनका रूप घोड़ों का सा है और वे सवारी के घोड़ों के समान दौड़ते हैं। उनके कूदने का शब्द ऐसा होगा जैसे, देखिए आप इन वचनों को समझ रहे हैं ना,
जी हाँ, उसका कॉरिलेशन यहाँ आ रहा है।
यहाँ पर है, जैसे पहाड़ों की चोटियों पर रथों के चलने का और खूंटी भस्म करती हुई लौ का। उनके सामने जाति जाति के लोग पीड़ित होते हैं, सबके मुख मलिन होते हैं। आपको क्या लगता है ये क्या कह रहा है?
हम्म।
अभी हमने एक एडवांस्ड हेलीकॉप्टर देखा है ना, अभी इससे भी एक एडवांस आया है।
जी।
जब हम पढ़ते हैं तो इन वचनों के अनुसार उन्हें देखते हैं, ये अभी से भी और ज़्यादा एडवांस होगा।
और वो भी ये ओल्ड टेस्टमेंट में जोएल भविष्यवक्ता का।
जोएल भविष्यवक्ता का खुलासा है।
जी हाँ।
देखिए, वे शूरवीरों के समान दौड़ते हैं, योद्धाओं के भांति चढ़ते हैं।
हम्म।
यानी शहरपनाह पर।
जी हाँ सही है।
वे अपने अपने मार्ग पर चलते हैं, कोई अपनी पाती से अलग नहीं होता, एक दूसरे को धक्का नहीं लगाते, वे अपनी अपनी राह पर चलते हैं।
हम्म।
शस्त्रों का सामना करने से भी उनकी पाती नहीं टूटती। पूरी तरह से देखें तो ये एक ड्रोन इफेक्ट होता है।
हम्म।
अभी ड्रोन वेपन्स का उपयोग शुरू हुआ, अंतिम समय में ऐसे ड्रोन वेपन्स होंगे। आज अगर किसी तरह से अगर कोई युद्ध हो जाए तो ज़्यादा उपयोग होंगे ड्रोन वेपन्स। देखिए, हाल ही में कुछ ऐसे वीडियोस बनाए गए हैं, ये जो ड्रोन वेपन्स है वो ऑटोनोमस वेपन्स है कहते हैं, ये किस तरह से लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं, इनको बनाना बंद कीजिए इस तरह से ये कहते हैं, लेकिन बंद नहीं कर सकते इस तरह से कहते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए इसमें कुछ मिलीग्राम, कुछ ही मिलीग्राम बारूद इसमें रखते हैं। वो क्या करेगा अगर ये पूछे तो, अगर कोई किसी की आईडी दे दे तो, आधार आईडी के जैसे अगर कोई आईडी दे देता है तो, या फिंगरप्रिंट या ऐसा कुछ दे दे तो सैटेलाइट से कनेक्ट करेंगे। देखिए इस तरह से है कि फिंगरप्रिंट को सैटेलाइट से कनेक्ट करते हैं और उसे ढूंढ कर मार सकते ऐसे बनाया है।
हम्म।
इसे देखिए तो देखिए क्या कहता है, यहाँ वे शूरवीरों के समान दौड़ेंगे, वे नगर में इधर उधर दौड़ेंगे, शहरपनाह पर चढ़ते हैं, वे घरों में ऐसे घुसते हैं जैसे चोर घुसते हैं।
जी हाँ मतलब फॉलो करके।
यानी ये तो घर में आ जाते हैं फॉलो करते हुए। ये जोएल दो में है, आज से बीस साल पहले इसे पढ़ते तो ये बात ही अलग होती,
तब इसे समझ ही नहीं पाएँगे।
इसे समझ नहीं सकते थे। और आज ये है, युद्ध में उपयोग किए जाने वाले ड्रोन्स हैं। प्रकाशित वाक्य में हम देखते हैं युद्ध में उपयोग होने वाले हेलीकॉप्टर्स हैं। इस तरह से हर एक टेक्नोलॉजी में आज ये क्या कहता है, चाहे नौजवान हो या बहुत से लोग कहते हैं ये तो बहुत पुरानी किताब है, इसे हम तो बस इतिहास की किताब के जैसे ही पढ़ते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ इसमें अगले हज़ार साल में होने वाली चीज़ों के बारे में बताया है। अब इससे देखिए, ये वचन आज और कल में तो नहीं लिखा गया, बहुत पहले लिखा गया।
कब का लिखा?
अब देखिए इस वचन में जो लिखा है उसके अनुसार दुनिया बदल रही है।
जी।
आमतौर पर जो दुनिया में हो रहा है उसे लिखते हैं, पर इसके लिखे अनुसार दुनिया बदल रही है, क्योंकि उस हद तक ये एडवांस किताब है।
जी।
आप टेक्नोलॉजी के हिसाब से देखिए, मेडिकल रूप में देखिए या इतिहास के रूप में देखिए। मैं निश्चय एक बार बैठकर अच्छे से दर्शकों को बताना चाहता हूँ। योएल अध्याय दो वचन दो से आठ तक थोड़ा ध्यान से पढ़िए, विचार करके देखिए ड्रोन इफेक्ट्स। अभी जो ड्रोन वेपन्स है उसका प्रभाव सोचिए, इन वेपन्स का इफेक्ट कैसा होगा अगर देखें तो ये बिल्कुल ऐसा ही है।
हम्म।
इसके बारे में video हैं, योएल के बारे में नहीं, ड्रोन के बारे में वीडियोज हैं।
जी हाँ।
सीधा आकर माथे पर हमला करता है। देखिए इस video में सबसे आश्चर्य की बात है, सीधा माथे पर हमला करता है। वचन कहता है जिनके माथे पर मोहर नहीं है उन पर यह हमला करेगा।
हम्म।
ये कितनी सटीक भविष्यवाणी है जो टेक्नोलॉजी के समय में पूरी हो रही है।
तो अभी हम जो देखने वाले हैं वो पूरी तरह अंतिम समय में आने वाले हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन इफेक्ट्स, इसके संबंध के विषय को देखा और इसी के कारण वो इनका नाम सही तरह से नहीं बता पाया।
जी हाँ, क्योंकि उस समय में वो था नहीं।
वो नहीं थे और इसीलिए वो यहाँ पर पार्ट पार्ट में इसका विवरण दे रहा है।
जी हाँ, इसलिए रेवलेशन खुद ही वो एक, एक कोडर लैंग्वेज में ही वो
हाँ, क्योंकि ये सब तो हजार साल बाद होने वाली ऐसी चीज़ें हैं, उनके ये सामान्य बुद्धि में समझ में नहीं आएगा ऐसा है।
हम्म
तो वो देखता है, एक दर्शन देखता है, दर्शन में कुछ उड़ रहा है, देखने पर टिड्डी जैसे लगता है, पर टिड्डी नहीं, हेलीकॉप्टर, वॉर हेलीकॉप्टर, ड्रोन का उड़ना, ड्रोन का उड़ना, हेलीकॉप्टर का उड़ना।
हम्म।
योएल और यूहन्ना देखते हैं तो ड्रोन और हेलीकॉप्टर नहीं लिखते हैं, तो क्या लिखते हैं? टिड्डी के समान उड़ते हैं, उनकी पूंछ में शक्ति है, इस तरह लिखते हैं, और वो लोगों को मार रहे हैं, उनके सिर के बाल उड़ रहे थे, पंखा चल रहा है, ये नहीं बता सकते थे, बालों की तरह उड़ रहे थे, और उनकी आवाज़ तो युद्ध के रथों के जैसी आवाज़ थी, गड़गड़ गड़गड़ ऐसे आवाज़ आ रही थी। कितना बड़ा खुलासा दिया है जरा देखिए, 2000 साल पहले।
देखिए, आपके इस बातों से मुझे मैं रेवलेशन जो है उसका जो नाइन चैप्टर है उसे एक डेप्थ का एक चैप्टर के जैसा मुझे मैं, मैं देख रहा हूँ उसे। और दूसरी बात है कि ये परमेश्वर का जो सामर्थ है उसे भ्रमित होकर मैं देख रहा हूँ उसे, क्योंकि वो उसे खुलासा कर रहे हैं उसकी। देखिए, कुछ लोग हैं कि ठीक है बाद में कह सकते हैं, अभी समझ में नहीं आएगा, ऐसा भी हो सकता था ना, समझ में नहीं आएगा, ऐसा एक फैक्टर होने पर भी इसे बताना है, ऐसा एक कॉन्टेक्स्ट जब है तो सोचने पर बहुत ही आश्चर्य होता है मुझे।
अब मैं जब इस खास अध्याय को देखता हूं तो क्या देखता हूं कि यहाँ दानियल और यूहन्ना में थोड़ा फर्क है।
हाँ।
अब तक देखिए, दानियल और यूहन्ना का जो प्रकाशन है उसमें बड़ी समानता है, बहुत सी समानता है। उदाहरण के लिए एक साम्राज्य उदय होता है जो सिंह के जैसे होता है।
जी
अब देखिए, इसके पीछे एक आत्मिक विचार है जो बाद में समझाते हैं। दस सिंह यानी टेन हॉर्न्स, ये दस सिंह जो है ये तो दस देश है ऐसे बताते हैं।
बता रहे हैं।
वो दस देशों को नहीं देख सकते थे, वो इसे कैसे देखते हैं?
हम्म।
एक उपमा के रूप में देखते हैं। अब देखिए, यूहन्ना और दानियल क्या करते हैं, ये दस सिंह कौन है ये बाद में बताते हैं सातवें अध्याय में।
जी हाँ, वो एक ह्यूमन एलिमेंट ही तो है ना। हाँ।
पूछे तो वो बताते हैं ये जो दस हैं ये दस राजा हैं, ये आने वाले, इस तरह से विवरण दिया गया है। यूहन्ना का ऐसा नहीं, दस देश यानी दस देशों को दिखाते हैं,
हम्म। सवालों के लिए स्कोप ही नहीं दिया।
सवाल ही नहीं, बाहर से दिखाता है।
हम्म।
अब यूहन्ना जो है ये उड़ने वाला क्या है ये पूछ के इसके बारे में विवरण देते तो बात ही अलग होती। यूहन्ना को पता नहीं था, टिड्डी जैसे उड़ रहा है।
तो लेवल ऑफ एक्सप्लेनेशन ही जो है,
तो लेवल ऑफ एक्सप्लेनेशन अलग है, इसलिए मैं कहता हूं नए नियम का चर्च अलग है। यूहन्ना नहीं कह सकता है।
न्यू टेस्टामेंट चर्च।
नए नियम की कलीसिया के लिए जो प्रकाशन परमेश्वर को देना है वो तो बड़े स्तर पर देना है।
जी हाँ, और कहा जाए तो कुछ फ्यू डेकेड्स, जी हाँ, फ्यू डेकेड्स के पहले क्राइस्ट का पुनरुत्थान होता है और वो होने के बाद ही उसी एरा में जॉन को खुलासा करते हैं।
प्रकाशन दिया।
हालाँकि जॉन के लिए क्राइस्ट की प्रोफेसी भी फुलफिल होती है।
अब देखिए, इसमें ये महत्वपूर्ण है और ये क्या है कि यहाँ दानियल को पवित्र आत्मा ने ये प्रकाशन दिया और इसी तरह यूहन्ना को देखे तो पवित्र आत्मा दूसरे अध्याय में आ गया, प्रेरितों के काम में वो आ गया था।
हम्म जी, वही आ रहे हैं। कहा जाए तो जॉन और जेम्स ही हम कहाँ बैठ सकते हैं ये, और उसके लिए आपको सफ़र करना होगा कह रहे हैं, और उसके लिए भी ओके कह रहे हैं।
पूछते हैं, वो भी ठीक है। अब प्रेरितों के काम दो में यहाँ पर पवित्र आत्मा लोगों पर उतर गया था, लेकिन ये प्रकाशन बताते हुए यूहन्ना कहता है कि मैं परमेश्वर की आत्मा में आया।
जी हाँ, मतलब
प्रेरितों के काम में पवित्र आत्मा हम में आया, यहाँ मैं आत्मा में चला गया।
एक और डायमेंशन,
अनदर डायमेंशन, यानी ये तो एक तरह से आत्मा में विकास है, अलग स्तर पर चला गया।
एक रील, एक एक और रिल्म में जा रहे हैं।
ऐसे जाते समय उसका प्रकाशन का स्तर अलग है।
तो उस रिल्म में जो डाल रहे हैं उनको ही वो वो सेक्रीफाइस करके, ऐसा हम कह सकते हैं क्या?
जी हाँ, देखिए वहाँ पर पहुँचने के लिए एक बलिदान लगता है।
जी,
वहाँ पर पहुँचने पर जो वरदान आपको मिलते हैं वो अलग होते हैं। यानी मूसा को ही देखिए, मूसा ने जो दर्शन पाए वो सारे दर्शन ऐसे सामान्य नहीं थे। यानी एक प्राणी को देखा ये वो, मूसा ने इसे पूरे फिल्म की तरह देखा कि भूमि कैसे बनी, पानी कैसे बटा, स्पष्ट बताया गया है।
क्लियरली लिख रहे हैं।
अब देखिए उत्पत्ति की किताब में पहले तीन जो अध्याय हैं, उत्पत्ति के पहले दो अध्याय आप पढ़िए, उसे पढ़ेंगे तो ये कोई दृष्टांत के जैसी बात नहीं है।
मैंने क्या किया वो इतना क्लियरली वो बता रहे हैं।
यानी मूसा उस स्तर पर पहुँच गया, ऐसे स्तर पर गया और ऐसे बलिदान थे, माउंटेन टॉप एक्सपीरियंस, वहाँ पर पहुँचा तो ये प्रकाशन पाया।
एक माउंटेन टॉप एक्सपीरियंस दिया सर, यहाँ भी माउंटेन टॉप में ही है।
यहाँ भी वैसे ही है और इसलिए यूहन्ना को जो प्रभु ने प्रकाशन दिया वो अलग स्तर का है। अब देखिए दानियल ने जो भी देखा वो एक दृष्टांत के रूप में देखा कि एक पशु आ रहा है, चीता आ रहा है, एक मेमना आ रहा है, दोनों लड़ने लगे हैं, एक सिंह बड़ा है, एक सिंह छोटा है, इस तरह से बताया। फिर ये जाकर पूछते हैं वो दो मेमने कौन हैं, छोटा सिंह क्या है, बड़ा सिंह क्या है, एक सिंह क्या है, ये सब वो बताता है। पर यूहन्ना के लिए ऐसा नहीं है, वो सब कुछ देख रहा था, यानी वो एक रॉकेट देख रहा था, वो एक हेलीकॉप्टर देख रहा था, ड्रोन देख रहा था, लोग मर रहे देखा, जैसे किसी मूवी में देख रहे ऐसे उसने देखा था।
हम्म और जॉन जो है वो किसी गेस्ट हाउस या रेस्ट हाउस में आकर नहीं पूछ रहे हैं, और वो भी एक कठिन परिस्थिति में भी उसको भी
नहीं, वो अवस्था ही इस प्रकाशन का कारण है, वही जगह है जहाँ कोई नहीं जा सकता था, वहाँ पर ये गया, एक अकेले द्वीप में चला गया।
हम्म हम्म
जहाँ कोई नहीं जाता उस जगह जाने पर किसी को नहीं मिला ऐसा प्रकाशन मिलता है।
तो वही वहाँ जो है वो उसका सीक्रेट है।
महत्वपूर्ण है, सबके साथ रहना है तो सबको जो मिलेगा वही मुझे मिलेगा,
<laughs> अगर मैं परमेश्वर की ओर और गहराई से जाऊँ तो
जाते जाते और मिलेगा। मैं ये कहता हूँ, देखिए ये सारे ग्यारह चेलों को जो नहीं मिला वो यूहन्ना को मिल गया है। ग्यारह चेले सामने बैठते थे, लेकिन ये गोद में सिर रखता था। टू क्लोज।
हम्म
परमेश्वर के जितने करीब जाएँगे उतना ज़्यादा परेशानियाँ बढ़ेगी और उतना ही आपको वरदान मिलेंगे, प्रकाशन मिलेगा और बहुत कुछ सीख सकेंगे। ये यूहन्ना की खासियत है।
देखिए इस रेवलेशन चैप्टर नाइन के फर्स्ट पार्ट में हम इसमें और क्या समझ सकते हैं, हम क्या क्या मिस कर रहे हैं इसमें?
देखिए, हमने वचन बारह तक यहाँ पर देख लिया है, यानी जो सबसे पहले आने वाला है ये विपत्ति है और ये तीन मुख्य विपत्तियाँ बताई हैं। पहली चार तुरहियों में जो आया था प्रकृति पर, प्रकृति पर विपत्ति आई, ग्लोबल वार्मिंग के संबंध में ये विषय थे।
नेचर।
अब ये जो अगले तीन आने वाले हैं वो नीचे से आएँगे, ये भूमि से आने वाली विपत्तियाँ हैं। अब इसमें केवल परमेश्वर की संतानों को ही सुरक्षा मिली है। ऐसे हम क्यों कह रहे हैं? अगर ये पूछे तो परमेश्वर ने कहा भूमि से ये विपत्ति आएँगी। नूह के समय में आकाश से बारिश हुई, जमीन के नीचे के सोते निकले, दोनों ने मिलकर लोगों को मारा। यीशु ने कहा नूह के समय में जैसे हुआ था वैसे मनुष्य के पुत्र के समय में होगा।
हम्म।
ऊपर से विपत्ति आएगी, नीचे से विपत्ति आएगी, पानी आएगा, आकाश से आग बरसेगी। अब देखिए चौथी तुरही के समय में ये आग बरसती है, यहाँ ये नीचे से आएगी, यानी ये अथाह कुंड से आएगी, बॉटमलेस पिट से आएगी।
हम्म ये ये जो है जी हाँ, बॉटमलेस पिट ऐसा लिखा।
कहाँ है? यानी ये जो है ये तो परमेश्वर के द्वारा लाई गई विपत्ति है। अब देखिए क्या होता है कि कई बार परमेश्वर दुर्घटना को भी प्राकृतिक बनाते हैं। उदाहरण के लिए फिरौन के समय दस मरी आई थी, इन दस मरियों को नेचुरल कैलेमिटी के रूप में देखा। एस्ट्रॉइड का गिरना आप देख सकते हैं, फिर टिड्डियों का आना आप देख सकते हैं, मछलियों का मरना आप देख सकते हैं, मेंढकों का आना भी, यानी ये सब देखकर आप इसे प्राकृतिक बना सकते हैं।
जी हाँ जी हाँ। हाँ जी। वाटर टर्निंग इनटू ब्लड।
महान काम तो महान काम है, महान काम आत्मिक रीति से तो महान काम है, और उसी समय में संसार के दृष्टिकोण से देखें तो इसकी संभावना होती है।
और जब फैरो चलते हैं तो उनके मैजिशियंस भी कुछ करते हैं,
वो लोग भी वैसे ही करते हैं, वो लोग ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अभी जो हो रहा है वो कोई और नहीं कर सकता है, कोई नहीं कर सकता है।
वो, वो उसे कोई नहीं कर सकते। हाँ वो खुद ही खुद ही हाँ
ये फ़र्क हमें समझना होगा, यानी दर्शकों को ये फ़र्क समझना होगा।
हाँ, सब कुछ नहीं कर सकते हैं।
सब कुछ नहीं कर सकते, ये प्राकृतिक रूप में होने वाली एक बात है। परमेश्वर ने दिखाया ये आने वाला है। कुछ बातों के लिए प्रभु भूमि का उपयोग करते हैं, यानी लोगों का ये नुकसान होने वाला है। यानी उदाहरण के रूप में एक जगह परमेश्वर कहते हैं कि मैं उनके बच्चों को मार दूँगा, इस तरह से परमेश्वर कहते हैं। परमेश्वर खुद मारेंगे क्या? नहीं, वो एक राजा को भेजते हैं, बुरे राजा के रूप में, नबूकदनेस्सर राजा।
जी।
वो आता है, इन सब लोगों को मारता है। परमेश्वर ये कहते हैं जैसे मैंने कहा था वैसे ही हुआ है ना। तो परमेश्वर स्वाभाविक चीजों का उपयोग करते हैं। ऐसे ही आपको बता रहा हूँ। परमेश्वर ने कहा यानी अथाह कुंड से कुछ आने वाला है और वो लोगों को मार देगा, तो परमेश्वर किन चीज़ों का उपयोग करेंगे? आज की टेक्नोलॉजी का उपयोग करने की संभावना है, बस यही। अब देखिए कोई ऐसी बीमारी आ जाती है, मनुष्य ने बनाए हुए वायरस का उपयोग परमेश्वर को करना पड़े ऐसी कोई बात नहीं है।
जी हाँ जी हाँ।
इसी तरह से ही वहाँ पर होने वाली एक बात है। तो इसमें बहुत से लोग प्रभावित हो जाते हैं, यानी ये तो पूरी तरह से आके मारने वाली है। यानी देखिए ये एक बात है बिल्कुल ताज़ा, ये चौथी बात नहीं, ये पांचवी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी हाँ। ये एक अलग ही लेवल पर है।
अब देखिए जो चारों विपत्ति हैं वो तो खतरनाक है, एक तिहाई मर जाते इस तरह से बताता है, वो कोई विपत्ति इस तरह bible नहीं कहती।
जी।
पर ये विपत्ति है इस तरह कहती है, यानी इसका प्रभाव जरा सोचिए, इफेक्ट कैसा है जरा सोचिए।
इफेक्ट, और वो भी bible का ही कथन है तो
bible कहती है पहले चार को विपत्ति नहीं कहा, इसके खत्म होने पर क्या कहता है?
जी हाँ,
पहली विपत्ति बीत गई, अब इसके बाद दो विपत्तियाँ और आने वाली हैं।
और वो भी bible में जब ऐसा कहा गया तो सोचने वाली बात है, बहुत ही डर लगता है।
देखिए, हाल ही की एक बात है, बिल गेट्स ने ये कहा है, कोरोना चला गया है, अब क्या है, ऐसा कोई उनसे पूछ रहा था किसी इंटरव्यू में, तो उन्होंने कहा और दो आ रहे हैं।
<laughs> यही सहन नहीं कर पाए।
इससे हालत खराब है इसलिए कहता हूँ। वो इंटरव्यू मेरे पास है, आप देख सकते हैं। उन्होंने कहा कोरोना आने के पहले आपने तो कहा था, वायरस आने के पहले आपने कहा था, वो आ गया, अब क्या ऐसा कुछ है जिसके लिए मनुष्य तैयार नहीं है? इस तरह से पूछा तो कहा और दो आने वाले हैं। जब उन्होंने ये कहा तो मुझे ये याद आया, और दो ये क्या कह रहे हैं?
हम्म,
bible में ये दो है, ये बताया है, वो ये बात नहीं है। उन्होंने ऐसे ही कहा और दो विपत्ति आएगी, हम एक ही को झेल नहीं पाए, हजम नहीं कर पाए, इसके आने के बाद तीन साल बीतने पर हैं, और दो कह रहे हैं।
सहन नहीं कर पाए,
वो क्या कह रहे हैं इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है, वो उनसे पूछना पड़ेगा, उन्होंने इंटरव्यू में ये कहा था।
वो तो उन्हें ही पूछना पड़ेगा।
अब देखिए, लोगों के आने के बाद में ये जो होने वाला है, ये पांचवी तुरही है, इसके खत्म होने पर इतनी बड़ी समस्या हुई, पर वो कहता है इसके जैसे और दो हैं। यही तो अध्याय नौ में है। तो लोगों को और विश्वासियों को मुख्य बात मैं बताना चाहता हूँ, ये क्यों दिया गया है अगर ये पूछे तो आप इससे बच के मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े नहीं हो सकते हैं।
हम्म
ये सब क्यों दिया गया है, ऐसा आ रहा है, इससे बच के परमेश्वर के साथ में चलना, यही तो कहता है, बस यही है। बहुत से लोग इसके निगेटिव बाजू देखते हैं, कैसे, यानी आप ये सब कुछ बता रहे हैं, इससे लोग तो पूरी तरह से डर जाएँगे।
हम्म,
ये डराना नहीं है, अगर डराना समझते तो समझ लीजिए, लेकिन उद्देश्य क्या है, ये सब कुछ आने वाला है, इसलिए इससे बचकर परमेश्वर के सामने खड़े होने को आपको तैयार रहना है।
और कहा जाए तो वचन छः में जैसा लिखा है वैसा नहीं रहना है।
होना नहीं चाहिए, उन लोगों जैसे होना नहीं चाहिए, क्योंकि जितना चाहिए था उसके लिए परमेश्वर ने अवसर और समय दोनों दिए हैं।
इतनी दूर होने के बावजूद वो
हम सब तैयार हो जाए इसके लिए उसने ये सब कुछ हमें दिया है, और इसका विवरण भी इसके लिए दिया गया है और किसी के लिए नहीं।
इस एपिसोड में हमने बहुत सारे विषयों को देखा brother Jagan, specially ninth chapter में द बॉटमलेस पिट के बारे में आपने बहुत एक्सप्लेन किया, और वो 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 ब्रिज कैसा रहेगा, वो ड्रोन कैसा रहेगा, ये सब हम आज ने विजुअली देखा। अ, अंत में आ, आ, आज हम इस फर्स्ट पार्ट का समापन कर रहे हैं। अगले एपिसोड में I think we can go to the sixth trumpet. हाँ, इसमें कुछ रह गया क्या? इसमें कुछ मिस हो गया क्या फर्स्ट पार्ट में?
जितना ज़रूरी है उतना समझा चुके हैं, ये बताया गया है। आने वाले समय में अगर कुछ और समझाने की बात है तो इसके साथ में उसे ज़रूर जोड़ लेंगे।
ओके, अंत में जब हम इसे समाप्त करते हैं तो हम हमेशा ये सोचते हैं कि ये सब तो हो रहा है, लेकिन but still God is there to protect us. तो और एक समूह का विश्वास है कि प्रभु उनकी हमेशा रक्षा करते हैं। तो हम दर्शकों को डरा नहीं रहे हैं, दर्शकों को उत्साहित करने के लिए हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं। मेरी बात सही है ना? क्या उद्देश्य वही है?
देखिए, यही तो उद्देश्य है।
देखिए, उनसे हम क्या कह रहे हैं, इधर उधर मत जाओ, गिर जाओगे, इस तरह से हम उन्हें डरा नहीं रहे हैं, चेतावनी दे रहे हैं।
करेक्ट।
हर जगह में एक चेतावनी है। यह हर जगह ट्रेन के आखिरी बोगी पर एक्स बनाते हैं। ये किस लिए बनाते हैं?
पास नहीं आने के।
यानी पीछे से कोई गाड़ी आकर टक्कर न मार दे, इसलिए उसे बनाते हैं ना। तो एक्स बनाने की ज़रूरत क्या है पूछे तो पीछे से आने वाली ट्रेन को क्या आप डरा रहे हैं? बड़ा एक्स साइन देखकर डर जाएगा क्या? <laughs> डेंजर लिखते हैं, बड़े ट्रांसफार्मर पर डेंजर इस तरह लिखते हैं। ये क्यों लिखते हैं? वहां पर खोपड़ी का चिन्ह होता है क्या लोगों को डराने के लिए? इसे बताने का कारण यह है, अगर इसे छुओगे तो इस खोपड़ी के जैसे हो जाओगे, ये अर्थ है। ये डेंजर है, खतरनाक है, ये एक चेतावनी है। देखिए, सब कुछ भविष्यवाणी हो, प्रतिज्ञा हो, प्रेम और अनुग्रह पर सब बोलते हैं, तो जजमेंट के बारे में नहीं बताना है क्या?
हम्म।
चेतावनी नहीं देनी है? इसका एक भाग इसमें है और यही हम बता रहे हैं।
धन्यवाद ब्रदर Jagan, हमने बहुत से विषयों के बारे में बात की इस एपिसोड में। आप आई एक्सप्लेन किए बहुत सारे डिटेल्स को। नेक्स्ट पार्ट में इस नाइन चैप्टर के अगले भाग को देखेंगे। इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
प्रभु की स्तुति।